हेलो दोस्तों, Sri Sai Pet World के नए वीडियो में मैं गुरदीप सिंह आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का ये जो वीडियो है ये बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। आ, बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूज़न्स जो हैं Lhasa Apso, Shih Tzu या फिर Lhasa Terrior. Lhasa Terrior बहुत कम लोगों ने सुना हुआ है, लोगों को पता ही नहीं है कि Lhasa Terrior होता क्या है। तो Lhasa Terrior ब्रीड जो है उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूँगा कि कैसे डीलर्स जो हैं वो Lhasa Terrior को lhasa apso कह के ही सेल कर देते हैं। जैसा कि आप मेरे हाथ में देख रहे हो ये दो पपीज़ हैं, तो गेस कीजिए इन दोनों में से कौन सा Shih Tzu है और कौन सा Lhasa Terrior है। ठीक है जी, तो अब मैं आपको बताता हूँ इन दोनों पपीज़ में से ये जो है ये Shih Tzu है, ठीक है जी, और ये जो है ये Lhasa Terrior है। देखिए एकदम बराबर size, almost same marking, almost same size, bone size जो है वो भी ऑलमोस्ट सेम। फ़र्क है तो क्या फ़र्क है, ठीक है जी। कैसे आ, कस्टमर के साथ चीटिंग की जाती है, कस्टमर को नहीं बताया जाता कि हाँ भी हमने क्या दिया है। तो ये तो Shih Tzu है जी, सभी को पता ही है, ठीक है जी, आपको देखकर पता लग ही गया। अब ये जो Lhasa Terrior है इसके बारे में आज का ये वीडियो है, लाइव कंपैरिजन है ये। तो अब मैं स्टार्ट करता हूँ जी। सबसे पहली बात कि Lhasa Terrior या जो भी ये है ये बना तो बना कैसे। थोड़ा सा सुनने में आपको अजीब लगेगा, शायद अच्छा ना भी लगे, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ आ, कस्टमर्स या फिर न्यू पेट ओनर्स वो नहीं देख रहे, ये बहुत सारे डीलर्स भी देख रहे हैं ये वीडियो, ठीक है जी। तो उनके लिए तो स्पेशली उनको बुरा लगेगा ही, बट कोई बात नहीं, लगेगा तो जो सच्चाई है वो आनी चाहिए सामने। तो वो बात ये है कि एक ब्रीड है पोमेरियन, सबको पता है वाइट कलर में पोमेरियंस होते हैं। पोमेरियन को Shih Tzu से जब क्रॉस करवा देते हैं तो ऑलमोस्ट ऐसा रिजल्ट निकलता है जी, ठीक है जी। किसी किसी बच्चे में कह लो कि मार्किंग बहुत अच्छी आ जाती है इसकी, इसकी पीठ के ऊपर जैसे ब्राउन है, किसी किसी के ऊपर पैचेस आ जाते हैं। तो होता क्या है कि पोमेरियन को lhasa apso से क्रॉस करवा दिया, उसके उसका जो रिजल्ट आया क्या हुआ, वाइट कलर का एक पपी पैदा हो गया जिसका फेस लंबा है लेकिन फेस के ऊपर बाल पूरे हैं, लेग्स के ऊपर बाल पूरे हैं, लेकिन लेग्स का बोन साइज जो है वो वो नहीं, जो lhasa apso का बोन साइज होता है वो कभी नहीं बनेगा, जो Shih Tzu का बोन साइज है वो कभी नहीं बनेगा, जो Shih Tzu की लेग्स का जो लेंथ है वो नहीं बनेगी।
तो ये चीज़ें हो रही हैं। वो उसके आगे जो ब्रीड हुआ, उसके आगे जो ब्रीडिंग में जो फीमेल निकली, ठीक है जी, मेल तो किसी कस्टमर को दे दिया, ठीक है जी, उसने रख भी लिया, उसने कहा कि ये मेरा बच्चा है, कोई बात नहीं, अब जो भी है वो मेरा बच्चा है, तो उसने वो रख लिया। अब जो फीमेल है वो क्या, वो वो आगे डीलर्स को दे देते हैं कि लो जी ये छः हज़ार की फीमेल, ये पाँच हज़ार की फीमेल, ये चार हज़ार की फीमेल, इनफैक्ट कई बार तो दो दो हज़ार में भी वो फीमेल सेल कर देते हैं, ठीक है जी। वो सेल कर दी, वो आगे चलेगी, आगे जाके उस डीलर को बेचारे को इतना कई बार नहीं पता होता कि हाँ भी ये क्या चीज़ है, तो वो कहते हैं कि वो लासा को भी वो लाशा लाशा पता नहीं एल ए एस एच ए पता नहीं कुछ कुछ और ही बना देते हैं वो। तो वो कहते हैं कि ये ये ब्रीड है जी, उनको सुना होता थोड़ा सा कि हाँ भी जिसके मुंह पे बाल होते हैं वो लासा है। तो वो फिर उसको आगे नेक्स्ट क्या करते हैं कि उसको Shih Tzu से क्रॉस करवाते हैं। तो जब नेक्स्ट आगे Shih Tzu से क्रॉस हुआ तो ये रिजल्ट आया। अब ये पपी आम बंदे को देखने में पता ही नहीं लगेगा। पिछले कल मेरे को एक कॉल आया था कि मेरे को lhasa apso चाहिए। मैंने उनको बोला, मैं कहा बच्चा पड़ा है, ठीक है जी, मेरे पास फ़ोटो वीडियो आ रखी है, लेकिन मैं आपको पपी नहीं दे सकता, वो वो बच्चा मेरे हिसाब से सही नहीं है। वो कहते कोई बात नहीं, एक बार दिखाओ। मैंने उनको दिखाया, उस बंदे को इतना अच्छा लगा, वो कहता नहीं पपी तो ठीक लग रहा है मेरे को। मैं कहा नहीं भैया ये ठीक नहीं है। तो लेकिन वो लेने के लिए अग्रीड था। चलो लकी हूँ मैं, वो बंदा नहीं माना कि बाद में उसने कहा कि नहीं सर आप, मैं वेट करूँगा तो बट मैं पपी अच्छा लूँगा, आपसे लूँगा। चलो ठीक है जी। अब हुआ क्या, ये पपी मेरे पास आया तो आया कैसे? ये पपी एक्चुअली में गया है वहाँ पे, ये पपी जो है मेरे ख्याल में सेल हुआ है, कोई डीलर है वो, कह लो कि अब हमारा तो सबके साथ लिंक है, बातचीत सबसे है, सबके सबको पता है कि मैं इधर काम करता हूँ, तो कोई भी काम हो उनको, मान लो कोई पपी मंगवाना है jalandhar से या अमृतसर से या लुधियाना से, तो वो हमें कांटेक्ट करते हैं कि आपकी अगर गाड़ी आ रही है तो प्लीज़ हमारा पपी भी साथ में मंगवा दीजिए। तो ये हुआ ये है, हम ये चाहते हैं, या मेरा इस वीडियो का बनाने का मकसद सिर्फ इतना है कि कस्टमर को, ओनर को कम से कम पता हो कि वो ले क्या रहा है, उसके पास जो चीज़ गई है ये है तो उसका बेबी है ना, चाहे कुछ भी है, लेकिन वो है क्या एक्चुअली में, वो ब्रीड है क्या। हो सकता है आप उसको गलत कुछ कह रहे हो, बाद में वो कस्टमर आपको क्लेम करे कि यार तूने मेरे को दिया कुछ और है, ये कुछ और ही बन रहा है। तो उससे बेटर है कि आदमी को आप पहले ही बता दो कि यार ये चीज़ है। तो ये वीडियो बनाने का सिर्फ यही मकसद था। एक बार फिर से आपको मैं दिखाना चाहूँगा जाते जाते, here is the Shih Tzu and here is the Lhasa Apso, Lhasa Terrier sorry.
ये वीडियो दोस्तों आपको कैसा लगा मेरे को आप ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, और इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं कोशिश करूंगा कि आगे भी आपके लिए ऐसे ही इन्फॉर्मेशन से भरपूर जो वीडियोस हैं तो वो आपके लिए बनाता रहूं, ताकि आपकी ब्रीड की नॉलेज जो है वो थोड़ी बहुत ही गेन हो सके। पप्पी को बाय करने से पहले आपको कम से कम इतना पता हो कि यार जो भी मैं देख रहा हूँ मेरे को पता है ये क्या है। आपको मदर फादर वगैरह देखने की कोई ज़रूरत ना पड़े। मैं हमेशा अपने कस्टमर्स को कहता हूँ कि मैं पप्पी सेल कर रहा हूँ, मैं मदर फादर सेल नहीं कर रहा हूँ। मदर फादर की फ़ोटोग्राफ हम बहुत कम दिखाते हैं। ये Shih Tzu है, अनडाउटली ये Shih Tzu है, इनके कोई कह ही नहीं सकता, इनके इस पर हंड्रेड परसेंट गारंटी है। अब ये जो है ये Lhasa Terrier है। ठीक है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नए वीडियो में।